आप देखे इस तरह से अगर मेरे पास में Mario की position है एक symbolic है वो किस तरह से horizontally left से right side में move कर सकता है किस तरह से आज हम उसको move करेंगे matrices काम लोग use करने वाले है या इसके लावा अगर मुझे इसको vertically move करना हो तो क्या मैं इसको vertically move कर बापा हूंगा या फिर इन जनरर 2D plane के अंदर मुझे से पूरा move करना हो तो मैं कैसे इन चीज़ों को करता हूं या फिर मैं को एक जो computer का जो games बनाता है वीडियो games बनाता है जो animations बनाई जाती है वो किस तरह से program की जाती है और software के अंदर किस तरह से programming हो रही होती है आए देखते हैं इसको य अपने बड़े भाईयों बहनों से इसके बारे में पूछेगा वो आपको ज़रूर इस game के बारे में बताएंगे हमेंसे कई लोग इस ही game को खेलकर बड़े हुए है सूपर मार्यो आज हम वीडियो में बात करेंगे कि किस तरह से जो हमारे computer animations होते हैं including videos editing या फिर जो हमारे games होते है video games आपने देखे computer games होते हैं वो किस तरह से काम करते हैं उनके अंदर किस तरह से जो objects हैं चीजें हैं किस तरह से वो move करती है या फिर किस तरह से अपना size shape change करती है reflection rotation वगेरा जिसे आप अपे game में देख रहा है कि एक object है सामने जो सूपर मार्य जो इसका hero है game का वो move कर रहा है direction में परस्पेक्टिव से लग हो सकते हैं पर आप देखें वो right side में उपर नीचे move कर रहा है mathematical terms में अगर हम बात करें तो वो एक 2D two dimension plane के अंदर वो अपनी position change कर रहा है आई यह देखते हैं इसको यह काम कैसे करता है इसके लिए अब हम शुलवात करते हैं हमने geo geobra के blank sheet से सबसे पहली बात है मुझे अपना जो mario है super mario है मुझे इसको move कराना तो सबसे पहले मुझे वो image लेकर आने पड़ेगी मैं अपना super mario की image ले आया अब mathematical notation के लिए मुझे इस image को कुछ mathematical symbolization देनी पड़ेगी ना कि इसकी positions क्या है और क्या नहीं है तो इसके लिए geo gebra के अंदर हम किसी भी image को दो point से represent कर सकते हैं reality में जो भी हमारे पास object होता है animations के अंदर वो pixel से मिलकर बना होता है तो उसका हर एक pixel एक अलग object की तरह काम करता है और जो भी हम उसके अपर code बना रहे हैं वो हमें हर pixel के लिए बनाना होता है लेकिन अभी geo gebra में हम यही सिर अपने mario को इसकी original positions पर ले आता हूँ उसके बाद अब जरा हम इसको समझते हैं कि आप देखे मैंने क्या किया है मेरे पास में जो position है a की minus 23,3 और b की position minus 16,3 इन positions को मैंने vector form में एक matrix के अंदर लिख लिया है minus 23,3 यह a के vertices हैं और minus 16,3 मेरे पास में second है अब मुझे क्या करना है आप सोचिए अगर मुझे मेरे पास में कोई भी point होता हो x,y यानि कि minus 23 x axis पर इसकी position denote कर रहा है और minus 3 y axis पर इसकी position denote कर रहा है अब अगर मुझे इस point 1 के x axis में कुछ add कर दूगा, minus 23 के अगर मैं अंदर कुछ add कर दूगा तो मेरे पास जो नया point बनेगा वो कहा होगा example लीजे, minus 23 के अंदर अगर मैं 10 add कर दूग, तो मेरे पास minus 13 होगा, वो इससे कुछ right side में होगा अगर minus 23 के अंदर मैं 23 add कर दूग, तो मेरे पास आएगा 0, यानि कि मैं यहाँ पर origin पर पहुच जाऊँगा मतलब मैं थोड़ा सा right side में पहुच गया हूँ, इससे मुझे एक बात समाज आए, कि अगर मुझे किसी point को right side में move करना है, तो मुझे उसके अंदर add करना पड़ेगा, कोई, उसके x-axis वाले जो x-coordinator में मुझे कुछ add करना पड़ेगा, और सिर्फ minus 23 के अंदर क्यों, minus 16 उसका b pointer, उसके अंदर भी मुझे कुछ ना कुछ, same चीज, same चीज add करनी पड़ेगी, तो अभी उनके बीच का distance है, वो same रहेगा, horizontal के लिए, और vertical बढ़ाने के लिए, इसका जो y-coordinate है, minus 3 और minus 3, अगर मैं minus 3 के अंदर कुछ भी add करूँगा, इसके y-coordinate के अंदर, तो ये उपर की तरफ move कर जाएगा, जैसे minus 3 मेरे पास ये point यहाँ पर है, और अगर इसके अंदर मैं 10 add कर देता हूँ, तो minus 3 plus 10 मेरे पास आजाएगा 7, यानि के point की सकर पहुच जाएगा मेरा, यहाँ पर 7th position पर, 7th point पर, यानि के अगर मुझे image को, इस point को उपर लेकर जाना है, तो मुझे इसके y coordinate में कुछ add करना पड़ेगा, इसे के लिए क्या क्या मैंने, जो मुझे चीजे add करने थी, उसके लिए मैंने आपर 2 points दे दिये, अभी मैंने अंके अंदर कुछ भी add नहीं किया हुआ है, तो उपर वाला, जो यह मेरे पास में matrices नहीं बनिया, आप इसको देखें matrix को, इसमें जो सबसे first वाला 0 है, वो x coordinate में add होगा 23 के, नीचे वाला 0, y coordinate में add होगा 23, minus 3 के लिए, और यह वाले जो है, यह भी इसके x coordinate में add होगा, b point के लिए, और यह इसके y coordinate में add होगा, b के लिए, आप इन positions को देख पा रहा होगे, मेरे यहाँ पर x से, मैंने इसकी edge position को denote किया है, जो x axis में increase करना है, horizontal edge से, जैसे-जैसे मैं इसको increase कर रहा हूँ, आप देखिए, मेरे पास में जो position है, वो change हो रही है, इसी तरह से, जैसे-जैसे मैं vertical positions को change कर रहा हूँ, मेरे matrix की vertical वाले position change हो रही है, अब इसको ज़रा समझते हैं, एक बर Mario को थोड़ 23 minus 16 minus 3 minus 3, और उसमें मैंने एक दूसरी matrix add की, अब जो मेरे पास में resultant matrix आने वाला है, मैं उसको लिखता हूँ, अब मेरे पास नया matrix क्या आएगा, इसको add करेंगे तो मेरे पास में matrices, यह मेरे पास पूरी equation बनेगी, क्या होगा, आप देखें, minus 23 और minus 16 minus 3, इस matrix के अंदर मे यह वाला matrix add होता है, तो उसके corresponding elements add हो जाते हैं, और में पास resultant matrix यहाँ पर आ जाता है, आप लोगो को दिख रहा होगा, अब इस चीज़ को मैं change कैसे करूँगा, original position हो ही रहेगी, मैं जैसे आप देखें, h को change करता है, h को मैं लेकर चला गया, यहाँ पर, 11.2, 10.25, अब द वाले point को change करता है, यानिकि vertical के y direction में कुछ add करता हूँ, तो 18.3 यहाँ पर था V, और 18.3 ही मेरा यहाँ पर आ गया, यह दोनों इसके नीचे वाले matrix में add हुए, और इसके मेरे पास में result end आ गया, background में होके आ रहा है, मेरे पहले matrix के अंदर, मेरा दूसरा matrix add हो रहा है, और ह हम जानते हैं, जो matrix add होते हैं, तो उनकी corresponding positions add हो जाती है, और उनका मेरे पास में result आ जाता है, अब यह चीज़ हमारे animations में कैसे काम करती है, इसको देखते हैं, मैं वापस से अपना Mario को लेकर आता हूँ, Super Mario को, Super Mario है हमारे पास में, या Super Mario, और मैं अब ला देता हूँ इनकी initial positions, यह A, यह B, ठीक है, उनकी positions लिखी हुई है, अब आप देखिए, जैसे-जैसे मैं H को increase करता हूँ, जैसे-जैसे मैं H को increase करता हूँ, मेरे matrix change हो रहे हैं, किस तरह से, H को change करने पर मेरी values यहाँ पर change हुई, तो X-axis में addition हुआ, और मेरे पास result आया, 4.55,-3, जो मेरी A की position है, 4.55,-3, और B के लिए नए मेरे coordinates क्या है, 11.55,-3, तो मेरे पास B के नए coordinates बने 11.55,-3, इसी तरह से, मैं जैसे-जैसे-इस के अंदर कुछ भी add कर रहा हूँ, मेरे matrix के अंदर, वो मेरे पास position change हो रही है, अब जैसे-जैसे-जैसे-जैसे-जैसे-जैसे-जैसे-जैसे- तो corresponding positions add होती है और मेरे पास नए vectors positions आ जाते हैं अब आप देखें A के नए coordinates के है 13.2,9.5 वो भी मेरे पास यहाँ पर है 13.2,9.5 और B के नए coordinates के है 20.0 20.2 और 9.5 वो ही मेरे coordinates है यहाँ पर तो इस तरह से मैं जो भी matrix add करूँगा उसके help से मैं इनकी positions change कर सकता है और मेरी पूर equal simple matrix addition के help से किसी भी object को screen के उपर एक जिंगे से दूसरी जिंगे move कर सकते हैं अब इस चीज़ को थोड़ा और अच्छे तरीके से देखने के लिए concept हम इस समझ में आया हम थोड़ा सा background वगरा change करते हैं मैं क्या करता हूँ इसकी जो grids हैं वो हटा देता हूँ उसके बाद म मैं h को in बढ़ा रहा हूँ तो मेरा जो super Mario है वो horizontal axis में बढ़ रहा है और ओपर आप matrix भी देखते हैं कहीं पर भी वीडियो को pose करके देखेंगे तो जो मेरे पास initial position और resultant position होंगी वो बिल्कुल as it is same होंगे addition आप कहीं पर भी वीडियो को pose करके check कर सकते हैं अब मैं इसको लगा जता हूँ self animations पर आप देखें सबसे पहले इसकी horizontal animation को देखते हैं क्योंकि अब मैंने जो वी वाला था आप देखेंगे कि जो वी वाली positions है जो y-axis made हो रहा तो इसको मैंने 0 रखा तो कुछ add नहीं हो रहा तो initial position और final position same है तो इसलिए सिर्फ horizontal position पर move कर रहा है अब पहले तो लेकर आता हूं horizontally यहां पर यहां से आपको उपर चड़ना है ले आया और अब मैं इसका जो vertical वाला है उसको बढ़ा देता हूं दिरे-दिरे और इस Super Mario अब horizontal वाला fix हो चुका है और सिर्फ vertical वाला change हो रहा है तो Super Mario उपर जाएगा उपर जागा पर नीचे आएगा क्योंकि वह oscillate कर रहा है उपर से नीचे हो रहा है यह बिल्कुल इसे simple matrix edition होता है computer graphics के अंदर और उनकी positions decide होती रहती है अब अगर इनी चीज़ों को हम दोनों को एक साथ play करने तो उसकी जो आप random positions हैं उनको आप एक साथ change कर सकते मैं इसका एक example देता जैसे मुझे Super Mario को jump कर तो मैं क्या करूगा मेरी basic initial position पर है मैंने क्या किया उन दोनों को एक साथ शुरू कर दिया तो मेरा Super Mario जाएगा उपर पहले उपर जाएगा और पिर time के साथ वो क्योंकि maximum position पर पोचने का बापस आना है उसके बाद वो आ जाएगा नीचे यह ना very easy इस तरह से जितनी करानि इसकी heights बगारा fix होती है और वो उतनी तेज जम कर लेता है इस तरह से हमारे positions जो हैं move कर सकते हैं आप किसी भी direction में अपने object को move करा सकते हैं thank you for watching our video thank you for this यह हमारे series की पहली वीडियो है इस computer graphics और matrix के अंदर अभी हम कुछ videos और मनाएंगे उन्हें देखने के लिए बने रही है हमारे चैनल के साथ शुक्रिया